उसके पश्चात ब्रह्मा जी ने कहा कि किन्नरियों एवं वानरियों स्त्रियों के गर्भ में वानर रूप से अपने ही तुल्य पराक्रमी पुत्र उत्पन्न करो। इसके पहले मैंने ऋक्षराज जाम्बवान की सृष्टि की है। एक बार मैं सोने से पूर्व अपना मुंह खोले विश्राम ले रहा था, उस समय वह मेरे मुख से प्रकट हुआ। भगवान ब्रह्मा के कहने के पश्चात देवताओं ने उनकी आज्ञा को स्वीकार किया और वानरों के रूप में अनेकों अनेक पुत्रों को उन्होंने उत्पन्न किया। इसके पश्चात महात्मा, ऋषि, सिद्ध, विद्याधर, नाग एवं चारणों ने भी वन में विचरने वाले वानर एवं भालुओं के रूप में वीर पुत्रों को जन्म दिया। देवताओं के राजा इंद्र ने वाली को अपने पुत्र के रूप में उत्पन्न किया। यह वाली महेंद्र पर्वत के समान विशालकाय और बहुत ही बलिष्ठ था। तपने वालों में श्रेष्ठ भगवान सूर्य ने सुग्रीव को जन्म दिया।